एक लेडी हमारे पास में आई और हम ननको हाथ लगा दिया जैसे बाकी पेशेंट को हम हाथ लगाते हैं तो वो दो मिनेट तक उनके हाथ की तरफ देखती रही और वो रोने लगी उन्होंने कहा अब मैं मेरी बेटी के बाल बना सकती है जब आप किसी के लिए कुछ करते हैं और उसका असर देखते हैं कि वो इनसान की खुश उसके चेहरे पर दिख रही है वो ऐसा होता है कि शायद आपको भगवान मिल गए मेरी एक्सपेक्टेशन के काफी उल्टा था इंजिनियरिंग कॉलेज के क्योंकि मुझे लगता था महाँ पर वो आविशकार होगा उसकी बाते होंगी पर ना वहाँ आविशकार था ना उसकी बाते थी बात सिर्फ एक थी कि आप वो 40 नंबर कैसे लाएंगे आपको एक्जाम कैसे पास करनी है और आपको जॉब कैसे मिले पर आपो को क्या जचार मेला तब तक कुछ दिमाग में था ही नहीं कि मैं को लोगों के लिए कुछ बनाना रहा करना है मिय हसको अपना प्रोजेक्ण करना है जिस इंसान को मैं पहली रसला वह थो छोटी सी बच्ची थी साथ साल की बच्बन से दोनों आत बस मैं को लगा कि मुझे कुछ करना चाहिए मैंने एक कंपनी को अप्रोच किया और कहा कि मुझे एक बच्ची है उसके लिए दो हाथ चाहिए उस कंपनी ने अगले दिन मुझे 24 लाक रुपे मांद तो सोचा और ढूंदता हूं ऐसे कितने लोग है जिसको ऐसे हाथ की जरुवत है तो इंडिया में सिर्फ हर साल 40,000 से भी ज्यादा लोगों के हाथ कटते हैं और 85% लोग ऐसे हैं जिनके पास कोई सल्यूशन नहीं रीजन वो अफॉर्ड नहीं कर सकते हैं तो मन में लगा कि या शायद ये वो चीज है जो मुझे वो आंसर देदे कि मेरे लाइफ का परपस क्या है हमने एक ऐसा हाथ बनाया जो कहीं भी और किसी को भी इजीली लग सके आज कहीं न कहीं और भी बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनको ऐसे हाथ की बहुत जरुवत है हम गाओं गाओं जाक के ऐसे लोगों को मदद दे सकते हैं उनको वो हाथ दे के उसको उमीद दे सकते हैं क तुम तुम्हारी लाइफ में कुछ कर सकते हो और उन तक पहुचने के लिए मुझे आपकी मदद की जरुवत है.